नमस्कार, welcome to StudyIQ। मैं हूं prashant dhawan। Now Ambani family के बारे में रिसेंटली बहुत सारे आर्टिकल्स पब्लिश हुए हैं जहां पर यह लिखा है कि अंबानी फैमिली की जो टोटल नेटवर्थ है ये 10% है भारत की GDP की। यहाँ पे आप देख पाओगे Mukesh Ambani इस फैमिली वेल्थ is 25 trillion rupees, it is 10% of India GDP. ये बात हाल ही में बार्कलेज हुरुन इंडिया रिपोर्ट में लिखी गई थी और उसी को कोट करके दर्जनों article all over India publish कर दिए गए कि अंबानी फैमिली की जो कंबाइंड वेल्थ है ये 10% है ऑफ India's GDP. और साथ ही साथ ये भी बताया गया कि एक्चुअली भारत में हम कहते हैं पैसा बहुत है, इंडिया रिच है, GDP देखो हमारी ये वो वगैरह, मगर इन रियलिटी इंडिया की जो एक्चुअल वेल्थ है ये सिर्फ कुछ लिमिटेड फैमिलीज के पास है। ना ऐसी बातें बोली गई। ना इस वीडियो में हम बात करेंगे कि पहली बात तो क्या जेन्युइनली अंबानी फैमिली की जो टोटल वेल्थ है ये भारत की GDP का 10% है या नहीं, और फिर हम और भी बातें जानेंगे कि भारत के हाईएस्ट टैक्स पेयर्स कौन है, रिलायंस ओवरऑल कितना टैक्स पे करता है। मगर पहली बात तो देखते हैं कि भारत की आज के समय GDP की वैल्यू है कितनी। GDP को हम दो तरीके से देखते हैं, एक तो होती है नॉमिनल GDP और फिर होती है परचेजिंग पावर पैरिटी पीपीपी के हिसाब से GDP. Now purchasing power parity के हिसाब से अगर हम देखें तो साढ़े चौदह ट्रिलियन डॉलर्स है भारत की GDP. इसका 10% निकालोगे तो 1.4 ट्रिलियन से भी ज़्यादा का अमाउंट बैठेगा। क्या इतनी नेटवर्थ है अंबानी फैमिली की? नहीं ऑब्वियसली। तो हम पीपीपी की तो यहाँ पे बात कर नहीं रहे इस रिपोर्ट में, हम बात कर रहे हैं जी नॉमिनल GDP की। Now nominal GDP के हिसाब से ये जो यहाँ पे नंबर दिखा है इसको थोड़ा सा इजीली कैलकुलेट करने के लिए मान लेते हैं कि भारत की जो GDP है ये 4 ट्रिलियन हो चुकी है। 4 ट्रिलियन का मतलब होता है 4000 बिलियन यूएस डॉलर्स, ठीक है। नाउ 4000 बिलियन यूएस डॉलर्स का 10% क्या होता है? 400 बिलियन यूएस डॉलर्स। Now क्या हम कह सकते हैं कि अंबानी फैमिली की जो टोटल नेटवर्थ है ये 400 बिलियन यूएस डॉलर्स है? वेल, कहीं से भी आपको ऐसा प्रूफ मिलेगा नहीं, क्योंकि अपने आप में 400 billion dollars is a huge amount. और सबसे बड़ी बात, जो ये रिपोर्ट्स पब्लिश हुई हैं उनसे रिलेटेड जो भी आर्टिकल्स पब्लिश हुए हैं कि Ambani families wealth is 10% of India GDP, देखो यहाँ पे मुकेश अंबानी की फोटो लगाई है और नीचे यहाँ पर जो ये नंबर लिखा है ना, ये कह रही हैं कि टोटल नेटवर्थ इंडियन रुपीस में इनकी है 25 trillion, 25 trillion Indian rupees. Now 25 trillion rupees को कन्वर्ट करोगे अगर यूएस डॉलर में तो ये अमाउंट बैठता है मुश्किल से 310 बिलियन डॉलर। तो पहली बात तो देखो जो ये 10% वाला ये स्टेटमेंट है ना, it doesn't make sense. कोई भी आप गणित लगा लीजिए, कहीं से भी कैलकुलेट कर लीजिए, GDP को देख लो, और जितना एस्टिमेट इनका बताया जा रहा है कहीं से भी ये टेन परसेंट नहीं है। हुआ यहाँ पर क्या है कि इस रिपोर्ट में इन लोगों ने भारत की जो GDP है मोस्ट प्रॉब्ली दो तीन साल पहले की ले ली है, जब हमारी GDP तीन ट्रिलियन के आसपास थी या उससे भी पहले का जो टाइम है वहाँ का डेटा उठाया है। ईदर वे काफ़ी एक आउटडेटेड डेटा से इन्होंने कैलकुलेट करने की कोशिश करी है और उसके बाद ये जो टेन परसेंट का ये जो आंकड़ा है ये सामने आया है। But at the same time मुझको यहाँ पर यही बोलना पड़ेगा कि GDP और किसी आदमी की जो नेटवर्थ है उसमें बहुत फर्क होता है, दोनों का कंपैरिजन आप कर ही नहीं सकते। देखो कई लोग कंफ्यूज कर जाते हैं जब मैं कहता हूँ ना यहाँ पर लिखा है कि जो भारत की GDP है पीपीपी में ये चौदह ट्रिलियन है या फिर नॉमिनल GDP के हिसाब से देखें तो चार ट्रिलियन है, तो ये भारत की वैल्यू नहीं है, ये समझ लीजिए। मुझे पता है जो इकोनॉमिक्स समझते हैं वो लोग ये बात समझ पाएंगे, मगर मैं जनरल मासेस की बात कर रहा हूँ सिंस लाखों लोग देखते हैं वीडियो। ये जो नंबर है ना, इसका मतलब ये नहीं है कि इंडिया की वैल्यू इतनी है, इसका मतलब ये है कि एक साल में इतना ओवरऑल हमारा प्रोडक्शन की वैल्यू है, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्शन जो प्रोड्यूस कर रहा है हमारा देश, उसकी टोटल वैल्यू एक साल में होती है चार ट्रिलियन डॉलर। और इसको हम कंपेयर कर रहे हैं एक फैमिली की जनरेशनल वेल्थ से कि कई सालों से इन लोगों ने जो ये पैसा कमा कमा के, पहले धीरू भाई अंबानी थे और उसके बाद मुकेश अंबानी है, ओवर the years कई सालों से जो इन लोगों ने पैसा कमाया है उसको हम कंपेयर कर रहे हैं भारत के एक साल के GDP से। तो देखो कंपैरिजन थोड़ा सा ऑड है, but at the same time ये बात भी बोलनी पड़ेगी कि इंडिया में वेल्थ इनइक्वालिटी बहुत ज़्यादा है। आप अगर देखो तो जो टॉप थ्री फैमिलीज है भारत में पैसे के हिसाब से, Ambani family, Bajaj family, Birla family, उसके नीचे Jindal family, Nadar family, Mahindra family, इनके पास इतना पैसा है कि इंडिया की जो बाकी पॉपुलेशन है उनके कंपैरिजन में ऐसा लगता है कि बस थोड़ी बहुत ही फैमिलीज हैं वही इंडिया की बहुत सारी वेल्थ अपने पास रखती है। और ये बात सिर्फ मैं नहीं कह रहा, देखिए इसके ऊपर कई स्टडीज हुई हैं कि भारत में जो टॉप एक वन परसेंट रिच पॉपुलेशन है ना, इंडियाज रिचेस्ट वन परसेंट, इनके पास भारत की चालीस परसेंट जो टोटल वेल्थ है यही है। Now again देखो, ये देखने के दो तरीके होते हैं। कई लोग कहते हैं कि इंडस्ट्रीज खत्म कर दो, ये कर दो वगैरह, वो बहुत ही एक एक्सट्रीम मेजर है। बट ये सब नंबर्स देख करना डेफिनेटली एक बार को आप कह सकते हो कि इंडिया में जो अल्ट्रा रिच है, जिनके पास मैं कहूँगा आज के समय इतना पैसा आ चुका है कि वो खर्च ही नहीं कर पाएंगे। आप अगर अंबानी फैमिली की नेटवर्थ देखो, पहली बात तो जो नंबर्स यहाँ पे रिपोर्ट में दिए गए थे 400 बिलियन की नेटवर्थ है, 300 बिलियन के आसपास, उतनी नेटवर्थ है भी नहीं उनकी। मोस्ट प्रॉब्ली आप मान के चल लीजिए 100 से लेकर 150 बिलियन डॉलर की है। मगर क्या एक फैमिली को जेन्युइनली 100 से 150 बिलियन डॉलर्स I mean इतना सारा अमाउंट किसी फैमिली के पास है तो थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा टैक्स भी तो उन पे हम लगा सकते हैं। और ये एक ऐसा आइडिया है जो ग्लोबली डिस्कस किया जा रहा है कि एक बार को अब देखो, मिलियनेयर्स को भी टैक्स करने की इतनी जरूरत नहीं है। जो बिलियनियर हैं, जिनके पास 8000 करोड़ से ऊपर का पैसा है, 8000 करोड़ रुपए से ऊपर का पैसा है, वो आदमी बन जाता है एक बिलियनियर। उन पे हम एडिशनल 2% टैक्स क्यों नहीं लगा देते? इंडिया में मैं आपको बता दूं, सिंपल सा एक गणित है, इंडिया में 167 बिलियनियर हैं, उन पर आप लगा दो 2% वेल्थ टैक्स। उनकी शादियों में कोई ऐसा नहीं है जॉन सीना नहीं आ रहा है इस बार, सेथ रॉलिंस को बुलाना पड़ रहा है। शादियां उनकी फिर भी उतनी ग्रैंड होगी, पैसा उनके पास दुनिया भर का होगा, बट सिर्फ 2% उन पे आप अगर वेल्थ टैक्स लगा दोगे ना, तो ओवरऑल भारत सरकार के पास टैक्स में 1.5 लाख करोड़ रुपए एक्स्ट्रा आ जाएंगे। ये हमारी टोटल GDP का 0.5% है। 1.5 लाख करोड़ आप लगा दो डिफेंस बजट पर। देखो अभी के लिए अगर हम अपने डिफेंस बजट पे ना GDP का 0.5% भी इंक्रीज कर देते हैं, आप देखिए हमारी मिलिट्री इतनी ज़्यादा स्ट्रांग दिखेगी आपको कुछ सालों में। और ये हमको करना चाहिए, this should be done. देश की रक्षा ओवरऑल, इसका बेनिफिट सब लोग उठाएंगे, बिलियनियर्स भी, मिलियनियर्स भी, आम आदमी भी, गरीब आदमी भी। और मैं ये नहीं कह रहा कि सारा पैसा ऑब्वियसली डिफेंस में ही डाल दो, कुछ पैसा हम एजुकेशन में और जगह भी डाल सकते हैं। और मैं फिर से रिपीट करूंगा, इसका मतलब ये नहीं है कि बिल्कुल हम अपनी इंडस्ट्री खत्म कर रहे हैं। कंपनीज पे जो कॉर्पोरेट टैक्स होता है वो इंक्रीज करने की बात कोई नहीं कर रहा, मगर जिन फैमिलीज के पास ऑलरेडी इतना पैसा आ चुका है कि उनको समझ नहीं आ रहा कहाँ कहाँ खर्चे, उन पर 2% वेल्थ टैक्स लगाना ये कोई बुरा आइडिया नहीं है। तो इस पर देखिए जी ट्वेंटी कंट्रीज भी डिस्कस कर रही है। हाल ही में ब्राजील जैसे कंट्री ने भी इसको लेकर एक प्रपोजल रखा है और इवेंचुअली देखिए मेरे हिसाब से इसे इंप्लीमेंट करना होगा। वेल्थ इनइक्वालिटी बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है, टॉप 1% के पास 40% वेल्थ है, 2% टैक्स से उनका कुछ घटेगा नहीं, देश को डेफिनेटली बहुत सारा पैसा मिल जाएगा और आम आदमी पर भी कल को जो टैक्स का बर्डन आना है वो उतना नहीं आएगा। अब यहाँ पे आप लोग मुझसे एक सवाल ये भी पूछ सकते हैं कि इतना सारा जो ये टैक्स का ये डिस्कशन हो रहा है, इसके लिए जी ट्वेंटी के काहे का वेट करना, 2% टैक्स लगाओ। देखो प्रॉब्लम यहाँ पर यही है कि अगर पूरी दुनिया में जो मेजर कंट्रीज हैं ये सब इकट्ठा नहीं करती तो क्या होगा। अगर मान लो सिर्फ भारत करता है ये, तो जिस तरीके से बहुत सारे मिलियनेयर्स भारत छोड़ के निकल रहे हैं, पॉसिबिलिटी है बहुत सारे जो बिलियनियर्स हैं ये भी भारत छोड़ के कहीं और किसी लेस टैक्स कंट्री में जाना स्टार्ट कर दिए। तो इसलिए एक ग्लोबल पार्टिसिपेशन की यहाँ पे आवश्यकता है। ग्लोबली हमको चाहिए कि एक 2% वेल्थ टैक्स लगाया जाए ताकि कोई बिलियनियर है यूएसए का, ऐसा नहीं है कि वो सोचे कि चलो चाइना चला जाता हूँ वहाँ पे टैक्स से बच जाऊँगा, उधर भी उसको 2% पे करना होगा। इंडिया का कोई बिलियनियर है, ऐसा नहीं है कि यूरोप में जाके बच जाएगा, उधर भी 2% वेल्थ टैक्स पे करना होगा। तो इसलिए इस पर एक इंटरनेशनल कंसेंसस बनाने की कोशिश की जा रही है। पर्सनली उम्मीद करता हूं कि ये सक्सेसफुल हो जाए, इंडिया को तो इससे मैसिव बेनिफिट मिलेगा ना। और यहाँ पे मैं जानना चाहूंगा कि आप लोग ये जो दो परसेंट वेल्थ टैक्स है इसको सपोर्ट करते हैं या फिर आप मानते हैं कि नहीं, ये नहीं करना चाहिए? लिखेगा इसके बारे में कमेंट सेक्शन में, मैं जानना चाहूंगा आपका ओपिनियन। और फाइनली यहाँ पे आप लोगों से मैं पूछूंगा एक सवाल। देखो कल है 11 अगस्त, कल होगी क्लोजिंग सेरेमनी ओलंपिक्स की, पेरिस ओलंपिक्स की क्लोजिंग सेरेमनी, और भारत का झंडा पकड़ के जो दो फ्लैग बेरर्स हैं वो कौन से होंगे? देखिए एक फ्लैग बेरर तो अनाउंस हो चुकी है, मनु भाकर, मैंने इनसे रिलेटेड एक क्वेश्चन भी आपसे पूछा था, मगर हाल ही में इंडिया ने अनाउंस किया है कि भारत का एक नहीं दो फ्लैग बेरर होंगे। तो आपको बताना है कि भारत के सेकंड फ्लैग बेरर कौन होने वाले हैं। ये देखिए इंडियन स्पोर्ट्स के एक लेजेंड है, मैं कहूँगा लेजेंडरी स्टेटस है इनका, इन्होंने बहुत कुछ दिया है इंडियन स्पोर्ट्स को। आप कमेंट सेक्शन में इनका नाम भर दीजिए। ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शंस, नीरज चोपड़ा, विनेश फोगट, पी आर श्रीजेश या फिर मीराबाई चानू। बताइए कौन होंगे second flag bearer along with Manu Bhaker at the closing ceremony of Olympic Games. Comment section में भर दो इनका नाम। This is almost like a respect, ये एक तरीके से हमारी रिस्पेक्ट है इस एथलीट को। और फाइनली आप लोगों के लिए एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट, StudyIQ का अर्जुन बैच, इसकी एनरोलमेंट 10 अगस्त को खत्म होने वाली है। नाउ कई बार लोग पूछते हैं batch, what does a batch even mean? देखिए आपको अगर यूपीएससी की तैयारी करनी है, ऐसा तो है नहीं कि रैंडमली आप किसी भी चैप्टर उठा के आप कहीं से भी तैयारी करनी स्टार्ट कर दोगे। आपको चाहिए एक proper beginning, you want a proper start जहां पे चैप्टर वन से आपकी तैयारी कराई जाए और प्रॉपरली पॉलिटी, हिस्ट्री, आर्ट्स सारे सब्जेक्ट्स में आपको नॉलेज प्रोवाइड करी जाए। एक बैच का काम यही है जहां पे आप बिगिनिंग से ज्वाइन करते हैं, लाइव क्लासेस आपकी होती है, रेगुलरली उन क्लासेस को आप अटेंड करते हैं और प्रॉपर तरीके से, एक स्ट्रक्चर्ड तरीके से आप अपनी यूपीएससी जर्नी में आगे बढ़ते हैं। तो जो अर्जुन बैच है StudyIQ का, इसमें एनरोल करने के लिए आपके पास कुछ ही दिन बचे हैं, उसके बाद एनरोलमेंट बंद हो जाएगी, क्योंकि ऑब्वियसली कभी भी किसी भी टाइम किसी बैच में किसी स्टूडेंट को हम एनरोल नहीं कर सकते, एनरोलमेंट सिर्फ बिगिनिंग में ही होगी। तो इस वीडियो की जो कमेंट सेक्शन है यहाँ पर जाइए, यहाँ पे आपको लिंक दिख रहे होंगे, यहाँ पे आप परचेज कर सकते हैं StudyIQ का अर्जुन बैच। ये बैच वेरियस लैंग्वेजेस में अवेलेबल है, प्योर हिंदी, प्योर इंग्लिश, और जिस तरीके से यूजुअली हम बात करते हैं with a mix of Hindi and English, जिसे हम इंग्लिश लैंग्वेज कहते हैं, उस लैंग्वेज में भी ये कोर्स अवेलेबल है। सिंपली यहाँ पर इस लिंक पर करिए क्लिक और आपके सामने खुल जाएगा ये पेज। मोबाइल फोन पे है तो StudyIQ की जो ऐप है ये आप कर सकते हैं डाउनलोड और यहाँ पे आप परचेज कर पाएंगे StudyIQ का अर्जुन बैच। बट जो प्राइस यहाँ पर लिखा है ये कभी भी never pay this price. Simply यहाँ पर कोड यूज करिए PD10 और अचानक से आप देखोगे the prices will start falling, you will get a massive discount. So use करिए कोड PD10 और याद रखिएगा इस बैच में आपको live classes, one to one mentorship, answer writing program, prelims test series, ये सब कुछ मिलता है। 10 तारीख तक का टाइम है यहाँ पे एनरोल करने का, उसके बाद बैच स्टार्ट हो जाएगा और फिर आपको एक नए बैच के लिए वेट करना होगा जब भी वो स्टार्ट होगा। तो this is the right time, enroll in the Arjun batch. So इसी नोट के साथ यह वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always may the gods watch over you.